असलाव अलेकूम वेलकम बैक टो मैं चैनल आज मैं आप लोगो एक स्पेशल वीडियो दिखाने वाली हूँ क्योंकि आज है मदर्स डे का सेलिब्रेशन सामिर की स्कूल पे मैं मदर हूँ आज मेरा बेटा में साथ सेलिब्रेट करेगा वही के लिए मैं स्कूल जा रही थी शामिर का सो मै और सामिर रिक्सा ले ली हूँ और हम लोग स्कूल जा रहे थे और मौसम काफी अच्छा था बहुत अच्छा वैदर हो रहा था गर्मी भी नहीं थी हम लोग को बहुत अच्छा लग रहा था तो आप लोग भी बताना बच्चों के साथ आप लोग ने मदस डे कैसे celebrate किया वैसे तो मैं ये मदस डे मानती नहीं हूँ क्योंकि हम मा का दिन हमेशा होता है कोई एक दिन special नहीं होता है हर दिन मा का दिन होता है तो शामिस के स्कूल पर celebration था मैं सोच रही थी कितने बड़े हो गए हम लोग जो आज अपने बच्चों के सेलिबरेशन में मदर्सडे के सेलिबरेशन में जा रहे थे छोटे में ना मैं अपने मम्मी के लिए चोटी-चोटी केक्स वगेरा खरीद के चुटा चुटा पाउडर वगेरा अपने pocket money से खरीद के ममा को gift दिया करती थी आज मैं वही realize करी थी कि मैं कितनी जादा बड़ी हो गई हूँ जो आज मेरी बच्चे में संग Mother's Day का celebration कर रहा था यह मेरा mini vlog अगर पसंद आया तो please subscribe my channel सो यहाँ पे शामिर ने बहुत क्यूट सा पास्ता का necklace बनाया था मेरे लिए जो मैंने है अपने hit पे लगाया था thank you शामिर उसका यह effort देखके मुझे बहुत जादा खुशी हुआ मुझे Mother's Day का gift उसका बहुत जादा पसंद आया तो यह शामिर का स्कूल का decoration था काफी जादा प्यारा था तो यहाँ बच्चे लोग यहाँ पे dance performance कर रहे थे ममी लोग के लिए आदो बच्चे बहुत अच्छा dance performance कर रहे थे और हर मतलब all's mothers के लिए मैं तो salute करना चाहती हूँ मैं जब से माँ बनी हुँ ना मुझे ऐसास हुआ है कि माँ का feeling क्या होता है सो यहाँ पे मैं जब ने टीचर्स ने कुछ रैम वॉक कर आया था ममी और student से काफी अच्छा लग रहा था मुझे तो यहाँ इन लोग का celebration में तो के cutting होने वाला था काफी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग लगा तो यहाँ पे टीचर्स ममा और बच्चों को गेम्स भी खेला रही थी काफी ज़्यादा अच्छा इंट्रेस्टिंग वगेरा लगा स्कूल में मदर्स डी का celebration काफी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे थांक्यू टीचर्स आप लोग इतना अच्छा celebration किये और मेरी बच्चा वो भी मेले gift दिये तो थांक्यू मैं हर मदर्स को salute करना चाहती हूँ क्योंकि जब से मैं मा बनी हूँ मा का मतलब मुझे पता चला कितना ज़्यादा डर लगता है आप लोग भी बताएगा मैं थोड़ा emotional हो गई हूँ क्योंकि आप लोग भी बताएगा कि जब से आप मा बने आपको अपना debt अपना मरने से कितना डर हो गया होगा यह सोच कर कि कल को मैं नहीं रहूंगी तुम्हें बच्चों को कौन देख तो यह सब सोच कर बहुत डर लगता है मुझे यह फिलिंग्स आया है तो हैपी मदर्स दे टू आल मदर्स हैपी मदर्स दे सो थैंक यू फो वाचिंग एंड कीप सपोर्टिंग अगर मेरा मिनी व्लॉग पसंद आये तो प्लीज मुझे सब्सक्राइब करें थैंक यू हैपी मदर्स दे थैंक यू